हेलो गाइस कैसे हो आप सब दूस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे एक और नए वीडियो में RCB ने दो मैचेस में से अपना पहला मुकाबला जेत लिया है पंजाब किंज को हरा करके RCB ने दो एहम अंक हासिल कर लिये हैं अब दोस्तों अगला मैच जो है RCB टीम को KKR के खिलना है ऐसे में इस मैच में क्या बड़े चेंजेस हमें होते हुए दिखाई दे सकते हैं कौन सा खिलाडी आएगा अंदर कौन सा खिलाडी होने वाला है बाहर इसको लेकर हमारी ये वीडियो होने वाली है वहीं दोस्तों आपके हिसाब से आपको क्या लगता है क्या बदलाव करने चाहिए तीसरे मैच के लिए RCB टीम को नीचे हमें कमेंट्स करके जरूर बताइएगा चैनल पर नए आये हो तो इसे आज से सब्सक्राइब करके बिल आइकन को भी दबा कर रख लीजेगा ताकि ऐसे ही हर एक important update आपको RCB टीम से जोड़ी लगातार मिलती रहे है वहीं दोस्तों only RCB के ही नाम से हमारा टेलिग्राम चैनल भी है अगर यार उसे जोइन नहीं किये हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी फटा फट जाओ लिंक पर क्लिक करो और जोइन करके रख लो कि वहीं पर आपको पूरे IPL RCB टीम की हर एक खबर सबसे पहले मिलेगी तो देर मत कर फटा फट जॉइन कर दो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों RCB को अपना तीसरा मैच जो है KKR के खिलाफ खेलना है ये मैच बिलकुल भी आसान नहीं होने वाला है क्योंकि KKR के धाकड खतरनाक बल्लेबाच आंदर रसल बेतरीन फॉर्म में हैं और पहले मैच में जिस तरह की पारी वो खेल कर आ रहे हैं उनका आत्म विश्वास चरम सीमा पर होगा ऐसे में दोस्तों RCB टीम के इनबाजो को जम कर प्लैनिंग करके आनी पड़ेगी खास कर रसल और रिंकु सिंग के खिलाफ क्योंकि चिन्ना सॉमी के स्टेडिया में मैच होने वाला ह यह मुकाबला बहुत मज़दार होगा और RCB टीम में ही चाहेगी कि इस मैच को जेद करके दो और अंक हासिल किये जाए जिससे धिरे धिरे टीम आगे बढ़े अब भाईयो हम बात करते हैं कि इस मैच में टीम जो है क्या चेंज़ेस कर सकती है तो पहला चेंज होने वाला ह कहें रिस्टोपले को RCB टीम इस मैच में लेकर आना चाहेगी प्लेइंग लेवन में इसके बाद दोस्तो दूसरा चेंज हमें होते हो दिखाई दे सकता है शायद मेरे हिसाब से कंड शर्मा को मौका दिया जा सकता है मेंग डागर के प्लेस पर मेंग डागर ने पहले मुक कमेंट्स करके बताइएगा जरूर अभी के लिए इस वीडियो में इतना अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर किजिए मिलते है अगले वीडियो में